हाई दोस्तों दिस इज कुम्रेश्पार देखो दोस्तों अभी मैं हूँ हिमाचर परतेश के जुबल डिश्टिंग में यहां पर आजकाल एपल प्लक्विंग का सिजन चल रहा है जैसे कि आप देख सकते हैं अभी मैं एपल गार्डन मूँद यह देखिए एपल गार्डन ह है आजकाल यहां पर थीनिंग हो रही है कि मतलब होता है कि जो रेड रेड अपल के दाने उनको तोड़ा जाता है जो ग्रीन रहते हैं उनको नहीं तोड़ा जाता है जैसे कि आप जो हरे हरे दाने उनको नहीं तोड़ेंगा अब जो हरे हरे दाने उनको नहीं तोड़ेंग तोड़े हमने अभी क्रेड़ में भरे हुए आप देख सकते हो और यह जो बराइटी इस पर की बराइटी आगे चलिए दिखाते हम आप से यह गोल्डन सेव और यहां पर देख सकते हैं आप जैसे हमारे साथ की पूरी टीम हमारी वह एपल प्लकिंग कर रही है यानि की सेव को तोड़ा जाता है यह बंदे प्रेड़ों पर चेड़े हुए अब आपको और आगे दिखाते हैं और में हर सब बहुत सारी पूरी पीन काम करके हैं हमारी यह बंदे है इस देखिए हलो वास्टप गाइज है और भाई लोगो यह सारा हमको इसके बाद भी तोड़ना है इसके बाद इन करेड़ा मों भरा जाएगा उसके बाद सेवां के ग्रेडिंग होगी पैकिंग होगी जनोंसके बाद आगे मार्केट में भेजा जाता हूँ यह है एपल ग्रेडिंग मशीन यह हमारे भाई साब यहासे आपकत बुद जाएंगे रही है और यहां पर तरश लगे हैं अगर कोई अपल गिले रहते तो फैन के माध्यम से सूख के तो यह यह यहां पर इस टाइम में ब्रश में अपल साफ होते हैं तो यहां से अलग-अलग ग्रेट के अलग-अलग हो जाएंगे जैसा कि आप देख सेकते हैं और यह इदर हमारे पैकर लोग बैठे हैं यह देखिए यह बंद एक साथ तीन-तीन पेटियों को पैकर रहे हैं बहुत ही फूर्ती से और बहुत ही स्विट से यह हमारे भाई देखिए आप एपल की पैकिंग चल दिया है और हाँ सबसे तेज ग्रेटर में से ग्रेटर और पैकर दोनों ही मशूर बलवीर सिंग आप देख सकते हो एक दिन में सबसे ज्यादा पेटि भरने का जो रिकॉर्ड इनके नाम पर है और यह हमारे बड़े भाई जी लगे लार्ज एपल की पैकिंग करने में यह सेवों की भरी हुई पेटियों की दाग है देख सकते हो आप अब इसके यह बाद इसके बाद यह पेटिया लोड होके शिरा बंडे जाएगी कि आज आए कि आज आए कि आए ओ सुनो लोगो लाईयो दादा भाईयो मेरे यार सुनो लोगो लाईयो दादा भाईयो मेरे यार थोड़े थोड़े बनियां बैसो वी जी में दार पुईले चे कोफ कराईया थोड़े गाओं घरंदे आया एजो कोरोना को छेडो गाउं दोनू पेड छाईया एजी पिपोध्या की घडी कोसी आई भोगुवान एजी पिपोध्या की घडी कोसी आई भोगुवान एतु धर त्याचे रोलाया ना रोलाया